कहते हैं जब किस्मत मेहरबान हो तो चारों तरफ से आपको छप्पर फाड़ कर मिलता है और ऐसा ही हो रहा है भारत के साथ। भारत को वेनेजुएला में मिली है महाजीत और इस जीत ने चीन समेत अमेरिका, यूरोप तक को हैरान कर दिया है। रूस के लिए भी परेशानी आ गई है। जानेंगे भारत को कैसे मिली है जीत। तो वहीं दूसरी तरफ क्या पाकिस्तान अफगानिस्तान पर हमला करेगा? अब ऐसा क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि बहुत सारी चीजें चल रही हैं। एक हजार कंटेनर को रोक लिया है अपने पोर्ट पर पाकिस्तान ने, और न सिर्फ इतना बल्कि क्या है एसेट्स का इशू जो इस वक्त अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में चल रहा है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। अफगानिस्तान पाकिस्तान से बार-बार बात कर रहा है और कह रहा है कि एक हजार कंटेनर हमारे छोड़ दो भैया, हमारे यहाँ पहले से ही दिक्कतें हैं, इन कंटेनर्स में सामान है और पाकिस्तान इन कंटेनर्स को अपने बंदरगाह से निकलने नहीं दे रहा है। कराची के पोर्ट में ये अटके पड़े हैं। क्यों अटके पड़े हैं तो आपको बता दें पाकिस्तान का क्या कहना है। पाकिस्तान का कहना है कि हमने ड्यूटी फ्री रखा था इन पोर्टों को, यानी हमने पैसे नहीं लिए और इससे हमको लाखों का नुकसान हुआ है। ये चले गए duty free land lock Afghanistan में और फिर अफगानिस्तान से ये दुनिया भर में स्मगल हुए, पर हमें क्या मिला? हमें तो कुछ नहीं मिला। पाकिस्तान की अथॉरिटी ये कह रही है। स्क्रीन पर जो ये मैप देख रहे हैं, अफगानिस्तान की मजबूरी क्या है? अफगानिस्तान की सबसे बड़ी मजबूरी ये है कि अफगानिस्तान एक लैंड लॉक देश है, मतलब चारों तरफ से जमीन से घिरा हुआ, समंदर से छूता हुआ, इसका कोई किनारा नहीं है और ये किसी भी देश के लिए ना बहुत बड़ी समस्या हो जाती है। व्यापार का मामला जहां आता है ना, वहां यही पंगे होते हैं। यही वजह है कि हमने आपको एक खबर दी थी और कहा था कि चाबहार पोर्ट को देखने के लिए तालिबान के बड़े नेता खुद गए थे और चाबहार में ये इंटरेस्ट दिखा रहे थे क्योंकि चाबहार से ये समंदर से जुड़ सकें। तो इसके पीछे का कारण भी आपको निकलकर सामने आ गया है। एक तो तीन लाख अफगानी अभी तक कहा जा रहा है पाकिस्तान से निकाले जा चुके हैं और अफगानिस्तान वापस भेजे जा चुके हैं। उसके बाद इन कंटेनर्स को भी रोक लिया गया है। वैसे तो कहा जा रहा है कि तीन हजार इस तरीके के कंटेनर हैं जो इस वक्त रुके हुए हैं। स्क्रीन पर आप कटिंग देख सकते हैं। पर हाँ, ये एक बड़ी समस्या है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में। तो क्या बस यही एक समस्या है? ना जी ना, अभी तो और एक समस्या है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, अल जजीरा की रिपोर्ट है। तालिबान के मिनिस्टर खास तौर पर मिले पाकिस्तान के एम्बेसी में और ये हैं हाजी नूरुद्दीन अजीजी। इन्होंने कहा कि भैया तुमने जो रिफ्यूजियों को निकालना शुरू किया है। चलो ये बात तो समझ में आया कि तुम रिफ्यूजियों को निकाल रहे हो, लेकिन उन्हें पैसे ट्रांसफ़र करने क्यों नहीं दे रहे हो? उनको उनकी संपत्ति ट्रांसफ़र करने क्यों नहीं दे रहे हो? वो सब कुछ क्यों रोक रहे हो? यहाँ पर संपत्ति को लेकर एक अलग विवाद खड़ा हो गया है। कथित तौर पर पाकिस्तान के ऊपर ये आरोप लग रहा है कि पाकिस्तान संपत्तियों को ट्रांसफ़र करने नहीं दे रहा है। अब पाकिस्तान ये सब कुछ कर क्यों रहा है? तो जिलानी क्या कहते हैं वो आप समझने की कोशिश कीजिए। खुद अल जजीरा की रिपोर्ट में ये छपा है। जिलानी ये कह रहे हैं एकदम से क्यों नहीं होगा व्यापार, बिल्कुल व्यापार होगा, बिल्कुल हम तुम्हारे कंटेनर्स को भी छोड़ देंगे, बिल्कुल सब कुछ हम दोनों के बीच दोस्ती के अनुसार होगा, अगर आप आतंकवाद पर मिलकर हमारे साथ काम करते हो। मतलब आपको समझ में आ गया होगा, अफगानिस्तान के ऊपर ये प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से टीटीपी के खिलाफ ये आ जाए। अब कहा यह जा रहा है कि फिर भी यहाँ पर तालिबान झुकने का नाम नहीं ले रहा है, और जब तालिबान झुकने का नाम नहीं ले रहा है, पाकिस्तान ने यहाँ तक कि तालिबान सरकार के साथ अफगानिस्तान में मौजूद टीटीपी के ठिकानों की लिस्ट साझा कर ली और कहा कि हम चाहते हैं कि आप यहाँ कार्रवाई करिए, क्योंकि ये सारी बातें हमारी हुई थी, तो यहाँ पर कोई एक्शन ही नहीं हो रहा है। वैसे आपको बता दें, कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के केयर टेकर प्रधानमंत्री अनवारुल हक काकर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बोल दिया है कि देखो, हमें मजबूर न करो दूसरा ऑप्शन तलाश करने का। अब दूसरा ऑप्शन का क्या मतलब है, क्या युद्ध हो सकता है? अब ये तो आने वाले समय में पता चलेगा। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ एक ऐसा देश हो जहां मैं कहूं आपसे कि 40 लाख रुपए में एक केजी टमाटर मिलेगा, 50 लाख में एक कप कॉफी मिलेगा। आपको आश्चर्य होगा, लेकिन ऐसा एक देश है और वो देश है वेनेजुएला। ऐसा ही कुछ लेबनान के साथ भी है। और आपको बता दें, इसी वेनेजुएला में एक बहुत तगड़ा, बहुत अच्छा खेल हुआ है और ये खेल भारत के लिए सबसे अच्छा है। वेनेजुएला के होटलों में ना आजकल बहुत ज़्यादा चहल पहल है, और चहल पहल क्यों ना रहे, क्योंकि अमेरिका ने वेनेजुएला के ऊपर से प्रतिबंध हटाने की घोषणा कर दी है। अब संजोग देखिए कैसा है, कहते हैं ना सबके दिन फिरते हैं, वैसा ही वेनेजुएला के साथ हो रहा है। वेनेजुएला के भी दिन फिर रहे हैं। दुनिया में रूस यूक्रेन का संकट था अलग, इजराइल हमास का संकट है अलग, और इन सब के बीच में अमेरिका कहता है कि हम तुम्हारे ऊपर से प्रतिबंध हटा रहे हैं, यानी वेनेजुएला को पूरी छूट है, वेनेजुएला आगे बढ़े और व्यापार के लिए अपने कदम बढ़ाए। वेनेजुएला की दिक्कत क्या है तो आपको बता दें, वेनेजुएला में बहुत ज़्यादा समस्या है। समस्या ये है, जैसा हमने कहा, महंगाई तो यहाँ ताबड़तोड़ है और इस महंगाई के लिए ऐसा होता है कि बोरे में पैसे ले जाओ और हथेली में या छोटी छोटी पोटलियों में सामान लेकर आओ, कुछ इसी तरीके के हालात होते हैं। पर अब दिन फिर रहे हैं। स्क्रीन पर देखिए, भारत की टू व्हीलर कंपनी भी अब यहाँ पर पहुंच रही है। भारत भी वेनेजुएला के साथ रिश्तों को अच्छा कर रहा है और इन्हीं सब के बीच में भारत के लिए बहुत अच्छी खबर आई है। पिछले एक डेढ़ साल से भारत को रूस से काफी मदद मिल रही थी और डिस्काउंट पर मिल रहे सस्ते तेल से आयात के बिल को कम रखने में मदद मिल रही थी, लेकिन अब रूस ने भी आनाकानी करनी शुरू कर दी और जब आनाकानी शुरू कर दी है तो भारत के लिए सस्ते कच्चे तेल का एक और जरिया तैयार हो रहा है। भारत को रूस के बाद अब वेनेजुएला से भी सस्ते भाव पर कच्चा तेल मिलेगा और इसका रास्ता खुला है। अमेरिका की नीतियों में आए इस बदलाव के बाद कहा जा रहा है कि जो वेनेजुएला कच्चे तेल को नहीं बेच पा रहा था, उसकी डील भारत के साथ हो रही है और रूस से 10 प्रतिशत ज्यादा डिस्काउंट दे रहा है वेनेजुएला। सबसे बड़ा तेल भंडार है वेनेजुएला के पास। वेनेजुएला उन देशों में शामिल है जहां महंगाई इस वक्त बहुत ज़्यादा है, लेकिन हाँ, एक बार फिर से बाजार में उतरने को तैयार हो गया है और भारत ने भी साफ कर दिया है कि वेनेजुएला से कच्चा तेल खरीदने में उसे कोई एतराज नहीं है और 10 परसेंट रूस से ज़्यादा अगर डिस्काउंट मिल रहा है तो और क्या चाहिए। भारतीय कंपनियां लगातार इस वक्त वेनेजुएला की राजधानी काराकास के लग्जरी होटलों में चहल पहल बढ़ा रही है। विजिटर्स में बड़ी संख्या भारतीय तेल कंपनियों की है जो यहाँ पर डील करने के लिए आए हुए हैं। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।